Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं बात करने वाला हूं दोस्तों एक शानदार केमिकल स्टॉक के बारे में। यदि आप इस स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में लॉन्ग टर्म के विजन के लिए रखते हैं तो दोस्तों दिग्गज स्टॉक है। ये एक ऐसा स्टॉक है दोस्तों जो आपको पैसा हर साल डबल करने की पूरी क्षमता रखता है और करता भी जा रहा है दोस्तों। लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ही दिग्गज स्टॉक है। ऐड कीजिए दोस्तों, JB chemical अपने पोर्टफोलियो में होना ही चाहिए दोस्तों। बात कर रहा हूं मैं दिग्गज chemical stock JB chemical and pharmaceutical के बारे में। लगातार अच्छी तेज़ी इस स्टॉक में रहती है दोस्तों। मैं लगातार कई वीडियो बनाए भी हैं इसके ऊपर। स्टॉक दोस्तों BSE और NSE दोनों में ही लिस्टेड है। तो आज 7 अक्टूबर को कैसा कामकाज हुआ, करीब करीब 3.25% ऊपर 30 रुपये और 1000 रुपये के ऊपर लगभग क्लोजिंग दी है। प्रीवियस क्लोज 970 का था दोस्तों, 976 पे आज ओपन हुआ स्टॉक। 1020 का आज के दिन हाई लगाया। वहीं दोस्तों जो दिन का लो था वो 971 रुपये देखने को मिला, 971 का। तो शानदार स्टॉक है दोस्तों, अच्छा खासा बिजनेस इसका ग्रो होता हुआ दिखाई दे रहा है और लगातार अच्छा काम भी कर रहा है, क्योंकि साथ साथ आप जानते हैं ये केमिकल के साथ फार्मा में भी कामकाज कर रही है। तो फार्मा के साथ जितनी भी कंपनियां कामकाज कर रही है, जिनके साथ वेंचर हो रखा है, वो अच्छा खासा प्रदर्शन दिखा रही है इस कोविड की हालत में। तो आइए दोस्तों जल्दी से इसकी रिटर्न की प्रोफाइल विजिट करते हैं एक बार। तो दोस्तों बीते एक वीक में स्टॉक लगभग 2.25% डाउन देखने को मिल रहा है दोस्तों। 2 हफ्ते में स्टॉक ने 5.13% के अच्छे खासे रिटर्न कमा के दिए हैं। एक महीने में 25%, 25.25% की रैली रही है दोस्तों। 3 महीने में स्टॉक 34.66% चला। 6 महीने में स्टॉक ने दोस्तों पैसा दुगना कर दिया, 105% से ज़्यादा की रैली। वहीं दोस्तों 2020 के अंदर 127% से ज़्यादा की रैली। इस साल दोस्तों बीते एक साल में 167% के शानदार रिटर्न दिए निवेशकों को। और दोस्तों 3 साल में इसने अपने निवेशकों को जो रिटर्न दिए हैं, तो दोस्तों 3 साल में इसने जो रिटर्न कमा के दिए वो 240% के हैं। वहीं दोस्तों 5 साल में इसने 237% के रिटर्न दिए हैं और 10 साल में दोस्तों 828% रिटर्न देके पैसा दोस्तों 9.25 गुना कर दिया है 10 साल में। और आगे दोस्तों बहुत अच्छा इसका फ्यूचर दिखाई दे रहा है। तो आप लोग इसे अपने पोर्टफोलियो में जगह दे सकते हैं, आपको अच्छा खासा ये पैसा बना के दे सकती है कंपनी। दोस्तों 7 अक्टूबर को इसमें आज के दिन कैसा कामकाज हुआ NSE पे आइए देख लेते हैं। तो करीब 7 अक्टूबर को 1000 पे क्लोजिंग हुई। वॉल्यूम ट्रेड हुए दोस्तों 4,36,284 शेयर के। फेस वैल्यू स्टॉक की 2 रुपये की दोस्तों, 295 रुपये का 52 वीक लो। वहीं 52 वीक दोस्तों जो हाई इसने बनाया है वो 1149 रुपये के आसपास, आप कह सकते हैं 1150 के आसपास बनाया है। तो इस स्टॉक को आप लॉन्ग टर्म के लिए जगह दे सकते हैं पोर्टफोलियो में। बड़े बड़े निवेशकों का पैसा इसमें लगा हुआ है और सभी की इस समय इस पर बाई कॉल अच्छी खासी आ रही है। बीते एक साल में आप देख सकते हैं 175% के रिटर्न है। केमिकल इंडस्ट्रीज़ पूरी तरीके से फॉर्म में दिखाई दे रही है और मार्केट कैपिटल इसका अभी दोस्तों 7,571 करोड़, एक मिड कैप स्टॉक है। 22 के पी के आसपास कामकाज कर रही है और डिविडेंड यील्ड भी दोस्तों 1.13% का, वो भी ठीक ठाक देखने को मिल रहा है।
तो लॉन्ग टर्म के लिए जगह दीजिएगा पोर्टफोलियो में। और कंपनी बहुत ही ज़्यादा फंडामेंटली साउंड और हाई ग्रोथ कंपनी बनती जा रही है, लगातार इसके अंदर अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिल रही है इस प्रकार से शेयर, इसीलिए इसमें बम्पर रैली भी हो रही है। आइए शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लेते हैं स्टॉक का। तो प्रमोटर के पास दोस्तों जो होल्डिंग है 55.91%, FII की होल्डिंग 7.78%, म्यूचुअल फंड की होल्डिंग 12.23%, इंश्योरेंस कंपनियों की होल्डिंग इसमें 0.91%। वहीं दोस्तों नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर 21.96%, अदर DII की होल्डिंग इसमें जो है दोस्तों वो 1.21% की होल्डिंग दोस्तों अदर DII की स्टॉक के अंदर देखने को मिल रही है दोस्तों। वहीं दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं जो मेजोरिटी शेयर होल्डर हैं इस कंपनी के वो प्रमोटर हैं। प्लेज मोटर होल्डिंग नन, मतलब गिरवी रखे शेयर की स्टॉक के साथ कोई भी समस्या नहीं है। म्यूचुअल फंड की 17 स्कीमों ने 12.25% की होल्डिंग ले रखी है। FII की 133 स्कीमों ने दोस्तों 7.78% की होल्डिंग ले रखी है। प्रमोटर विथ हाईएस्ट होल्डिंग के पास जो होल्डिंग दोस्तों 9.51%, लगभग 9.5%। Highest public share holder 5.58% DSP small cap fund के पास। और हम आप जैसे जो रिटेल निवेशक हैं करीब करीब 19.4% की होल्डिंग रिटेल निवेशक के पास भी स्टॉक के अंदर देखने को मिल रही है। तो स्टॉक को आप लोग जगह दे सकते हैं लॉन्ग टर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से। स्टॉक में कोई भी दिक्कत की ऐसी बात नहीं है, आपको अच्छा रिटर्न बना के देता रहेगा। और ये स्टॉक मल्टी बैगर पहले भी अपने आप को साबित कर चुका है, तो आप इसे अपने पोर्टफोलियो में जगह दीजिए तो पैसा बनना लाजमी है दोस्तों। ऐड करिए हर गिरावट में इस स्टॉक को।